स्टापस की शोगों में किसी की प्यार में की कहानी में सवी का सई को बचाने के इस पूरा प्रोसेस में अगर सबसे जादा उने किसी बात का बुरा लगने वाला है तो वो होगा ठकस का भूसलेश की तरफ बिहेवियर और वो भी उस सबूत पर जो की सच था ही नहीं वहीं हम कि इस पूरे प्रोसेस के दौरान सभी का रोका रुखने माला है उनका रिष्टा चुड़ने से पहली ही तूटने वाला है लेकिन उसने इस बात का भी अफसोस नहीं होगा पर इस बात की खुशी होगी कि वो सई की चान बचा पाए वह अब इसी बात के क्लिए रजट को सारी डात भी पढ़ती नजर आने वाली है उनके पापा से क्योंकि रजट के पापा एक इंसान थे जो बिना किसी पुक्ता सबूत के इस बात पर यकीन करने के लिए नहीं थे तैया वाई गुमेंगसी के प्यान में की कहानी में आने वाला है अब बड़ा ट्वेस्ट जहा पर सई को चुनना होगा या तो रजट या फिर आश्का में सी किसी एको पर सई चुनती नजर आने वाली है उनकी परियांटी याने की सवी को तो देखने वाली बात ही होगी फैन्स की जहांपर धीरे-धीरे करके ये तो पक्का है कि रजट को इस बात का एसास होने कि सवी सई के लिए एक तम परफेक्ट मा है और साथ ही साथ क्या रजट अपनी गलतियों की माफी भी सवी से मांती है नजर आने वाली है चानिकलस प्राप उसकी शूफ को में इसी की प्यार में को लगतार देखते रहिए करी मां को सब्स्क्राइब करना बिलकुल ना भू प्राप बिल्याओ करी प्यार में आने लिए।